नमस्ते और आपका स्वागत है एक और करंट एनर्जी चेक इन में। और मैं देखने वाली हूँ कि twinflame में अभी क्या चल रहा है, क्या होने वाला है, क्या आप दोनों को चाहिए, ये हम देख रहे हैं। ठीक है, और क्या हुआ था, मतलब एक दो दिन पहले की देख लेंगे, फिर अभी क्या चल रहा है, क्या होने वाला है और क्या आप दोनों को चाहिए आउटकम। ठीक है, मैं देखती हूँ। चलिए शुरू करते हैं रीडिंग। क्या कह रहे हैं आपके टैरो कार्ड आपके लिए। नमस्ते और आपका स्वागत है एक और एनर्जी चेक इन में। और मैं आपके पार्टनर की और आपकी करंट फीलिंग चेक करके देने वाली हूँ। देखते हैं कि कार्ड उसी हिसाब से लूँगी जैसे मैंने आपको बोला था। ठीक है, क्या हुआ था, क्या चल रहा है, क्या होने वाला है, क्या आप लोगों को चाहिए रिलेशनशिप में। Nine of sword, very good. आप दोनों को क्या चाहिए, इसका आउटकम क्या निकल के आ रहा है। मज़े की बात तो ये है, आप दोनों के अंदर हुआ क्या था। आप दोनों ही एक दूसरे को छोड़ के, डर को छोड़ के कि मैंने बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम अपने अंदर जो है इकट्ठी कर ली है, मेरी जर्नी में बहुत से लोग हैं, आपका पार्टनर भी यही सोच रहा है आपके साथ जो हुआ था। ठीक है, ध्यान देना रीडिंग पे, बहुत ज़्यादा मैच करने वाली है ये रीडिंग। ठीक है, ये पास्ट में ऐसा था कि बहुत सारे लोग इन्वॉल्व थे आपके रिलेशनशिप में, वो खुद भी गलत थे लेकिन आपको आगे नहीं बढ़ने दे रहे थे रिलेशनशिप में। आप दोनों के अंदर डर था और इस डर को अंदर रखते हुए आप रिलेशनशिप से जो है कहीं ना कहीं भाग रहे थे दोनों। आप दोनों ही अपने आप से, इस रिलेशनशिप से भाग रहे थे। एक डर था, उस डर को अंदर आपने समेट रखा था और ऊपर क्योंकि जो डर था वो आपको प्यार को लेके था कि ये गलत तो नहीं मैं कर रही, गलत तो नहीं मैं कर रहा। और ये सच है क्योंकि ये प्यार आपको सच्चाई की तरफ लेके जा रहा है, आपको सच से इस प्यार ने आपको जोड़ दिया है और आपको काफ़ी ज़्यादा इसने आपकी पहचान बनाई है जब से आप इस रिलेशनशिप में आए हो। तो ये पास्ट में हुआ है और ऐसा आपके साथ जो है देखा भी होगा आपने। अगर मैं पास्ट की एनर्जी आपकी चेक कर रही हूँ, वन कार्ड निकाला है मैंने यहाँ पे, तो काफ़ी ज़्यादा इसने आपको नाम फेम दिया है, काफ़ी ज़्यादा आध्यात्मिक रास्ते से आप जुड़े हो। ठीक है, काफ़ी ज़्यादा अपने अंदर से आप जुड़े हो, काफ़ी ज़्यादा सच्चाई को आपने देखना शुरू किया है। पास्ट की बातें हैं ये सारी। और अभी क्या चल रहा है, अभी आप एक ऐसी जगह पे हो ठीक है, आप हीलिंग के रास्ते पे चल रहे हो, आप प्यार के रास्ते पे चल रहे हो इस टाइम। इस टाइम आपको लोग उस वो रिस्पेक्ट देनी चाहिए जो आपको काफ़ी समय मिलनी चाहिए थी, काफ़ी समय पहले मिल जानी चाहिए थी वो इज़्ज़त आपको, जिस नज़रों से लोग आपको देख रहे हैं, क्योंकि आपने अपना नज़रिया बदल दिया है अपने ही लिए। और जब आप ऐसा करना शुरू किया है तो आपको वो जगह पे जो लोग हैं वो देख रहे हैं, ठीक है। तो लेडीज़ यानी कि बन गए हो आप अपनी रिस्पेक्ट करने वाले, ये चल रहा है, आपको अपनी रिस्पेक्ट चाहिए, बस कुछ मर्जी हो जाए, ठीक है। मैं एक डिवाइन फेमिनाइन हूँ, चाहे कुछ मर्जी हो जाए, चाहे झगड़े कितने भी हों, चाहे लोग मुझे कितना भी घिराएं, कितना भी दर्द दें, अब आप उस चीज़ पे नहीं चलेंगे, सिर्फ रिस्पेक्ट चाहिए, ठीक है। ये वाली ऊर्जा भी आपके अंदर चल रही है और आपके पार्टनर की एनर्जी भी यही है। वो सोच रहा है मुझे कुछ बनना है, या मास्टर है वो, या कोई किसी भी तरह का टीचर है, या कोई काम ऐसा करता है जो ही उसका भी, देखिए डॉक्टर हो गया, मास्टर हो गया, कोई भी काम हो गया ऐसा, या हीलर हो गया, टैरो कार्ड रीडर हो गया, तो ये हीलिंग का ही काम है। जो इंसान दूसरों को दर्द से निकाल दे, दूसरों को शिक्षा दे दे, दूसरों को ज्ञान दे, वो एक मास्टर कहलाता है, एक हीलर कहलाता है, ठीक है। उसके पास लोग आके कुछ सीखते हैं, सीख के ठीक होते हैं, अपने दर्द को दूर करते हैं, परेशानियों से बाहर निकलते हैं। तो आपका पार्टनर भी यही है और आपके पार्टनर की सबसे ज़्यादा जो है यही फैमिली का डर है उसको कहीं ना कहीं, क्योंकि वो उसने बनाया है, वो उसकी दुनिया है जो उसने बनाया है, और उसके बच्चे हैं, परिवार है, जिनके पालन पोषण में उसने काफ़ी ज़्यादा एनर्जी अभी जो है चल रही है उसकी, और यही हो रहा है उसकी ज़िंदगी में, ठीक है। झगड़े भी चल रहे हैं कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा, एक दूसरे के फैमिली मेम्बर के बहुत ज़्यादा चल रहे हैं, ठीक है ना। फैमिली मेम्बर के झगड़े ज़्यादा चल रहे हैं। और क्या होने वाला है? होने वाला ये है कि आप दोनों ही नाइन ऑफ सॉर्ड की एनर्जी में हैं, दोनों ही परेशान हैं, दोनों ही पेन में हैं, और ये पेन जो है काम वाम कर रहे हैं, व्यस्त हैं, उन काम को बिन वजह के काम को आपने पकड़ा हुआ है। टेंशन बहुत ज़्यादा चल रही है आप लोगों के जीवन में, और ये हो भी रहा है। आपको यूनियन का बहुत ज़्यादा दर्द है अंदर की, कब मिलेंगे, कब यूनाइट होंगे, पार्टनर मेरा कब आएगा, आपको उसका इंतज़ार है, और वो भी इस इंतज़ार को जो है भाग वो कितना भी आपसे रहा है, लेकिन उसको आना है। वो कई बार इस चीज़ से जो है परेशान हो चुका है कि उसे आना है, आना है, फिर वो रुक जाता है, फिर कोई है उसके जीवन में, मदर हो सकती है, उसकी वाइफ हो सकती है, ठीक है, जो उसे आप तक आने से रोक रही है, ठीक है। बहुत सेक्सुअली ऊर्जा यहाँ पे बहुत ज़्यादा दिखाई दे रही है, बहुत ज़्यादा वो आपको याद कर रहे हैं, इन दिनों मिस कर रहे हैं और ये होने वाला है बहुत से लोगों के साथ, बहुत सी जगह पे। और एक प्रपोज़र आ सकता है, टेन ऑफ वेंस का कार्ड है और आपका अकेलापन जो है काफ़ी दिन से, आपका डर जो है वो काफ़ी हद तक ये डर आपको ख़त्म होता हुआ नज़र आएगा, ठीक है। और ये इंसान और आप इस जर्नी में क्यों आए, किस लिए आए, ये इंसान इस बात को बहुत अच्छे से समझ गया है। ये कोई इसका और आपका बनाया हुआ नहीं है, ये सच्चाई के रास्ते पे चलने से ये रिश्ता इसको मिला है, ये ट्विन जर्नी इसको मिली है, ये नॉलेज मिली है। ये नॉलेज जो दोनों के अंदर है वो बराबर है। दोनों ही हीलर हो आप लोग जो भी ये वीडियो देख रहा है, दोनों ही किसी न किसी हिसाब से लोगों की मदद करते हो, ये मुझे यहाँ पे साफ साफ दिख रहा है। आपका पार्टनर, मैंने जैसे कहा अभी कि अपनी फैमिली वालों में अपना टाइम दे रहा है और वहाँ टाइम देते हुए ये बिज़ी तो बहुत है। सॉर्ड की एनर्जी है, किंग ऑफ सॉर्ड, एक्शन नहीं ले पाना। हर हर्मिट की एनर्जी, ये पक्का इंसान बहुत ज़्यादा दुखी है, दर्द में है और बहुत ज़्यादा हीलिंग के रास्ते पे आगे बढ़ रहा है, भगवान के साथ कनेक्ट कर रहा है इस टाइम, ठीक है। इसकी ऊर्जा जो है अंदर की वो आपके लिए तड़प रही है, आपके साथ एक होना चाहती है, ठीक है। मैं बार बार नाइन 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 ऑफ ये कप्स का कार्ड है, नाइन ऑफ कप्स का कार्ड नॉर्मल टैरो में जो है, ठीक है, कप्स की एनर्जी है, हैंडमैन। देखिए कहीं ना कहीं इस रिलेशनशिप में एक बॉन्ड बनने वाला है ऐसा आपके पार्टनर के और आपके बीच में जो टूट नहीं सकता, ठीक है। आपके पार्टनर को ये समझ आने वाली है, एक प्यार की दीवार जो है फिर से आप बनाने वाले हैं अपने दोनों के ऊपर, और उस पर वो इस तरह से पक्की करने वाले हैं कि ठीक है कि अब ये जो रिलेशनशिप है किसी के तोड़ने से नहीं टूटेगा। आप दोनों की इच्छाएँ थी कि हमारे रिलेशनशिप को सब जो है एक्सेप्ट करें, सब इसको जो है ये सच्चाई से जुड़ा हुआ है तो सब इसकी इज़्ज़त करें मेरे और मेरे पार्टनर की। तो यहाँ पे बराबर एनर्जी आप दोनों की यही आ रही है कि आप दोनों साथ एक साथ होते हुए और एंजल्स भगवान की जो है प्रेजेंट है यहाँ पे, उनकी मंजूरी में आप लोगों का प्यार जो है कप जो है वो भर रहा है पूरी तरीके से यहाँ पे, और आप दोनों सिचुएशन चाहे कुछ भी हो, कहानी चाहे कुछ भी हो, लेकिन आप दोनों का फैसला ये है हमें साथ में रहना है तो रहना है। ये वाली एनर्जी यहाँ पे आ रही है और साथ में रहते हुए आपके पार्टनर का जो बर्ताव है, बिहेवियर है, वो जैसा भी रहा था पहले, वो पास्ट की एनर्जी है। लेकिन अब यहाँ पे दोनों को कोई ऊंच नीच नहीं है, कोई स्टेटस का नहीं है, किसी को दूर रहते हैं उसका नहीं है, बस विचार ये रहने वाले हैं कि दोनों को साथ रहना है। बहुत सारी जगह पे साथ आने वाले हैं, बहुत सारी जगह पे विचार रहने वाले हैं कि हमें साथ रहना है, ठीक है। बहुत सारी जगह पे जो है फ़ोन आ सकता है, बहुत सारी जगह पे थर्ड पार्टी सिचुएशन में जो है थर्ड पार्टी आप लोगों से जो है अपने आप हटती हुई नज़र आएगी, क्योंकि आपकी नॉलेज थर्ड पार्टी को दिखाई दे रही है, आपकी पावर थर्ड पार्टी को दिखाई दे रही है, वो आपको दूर से देख रही है। और काफ़ी ज़्यादा मैस थर्ड पार्टी से भी आपको हीलिंग मिलने वाली है। थर्ड पार्टी भी आपके साथ जो है बात करने के लिए सोचेगी, कुछ ना कुछ आपकी मदद करने के लिए। वो भी चाहती है कि डिवाइन फेमिनाइन से जो है मैं रिश्ता ठीक करूँ, क्योंकि आपकी शक्तियाँ दिन पे दिन जो है जैसे जैसे आप इनर वर्क के रास्ते पे चल रहे हो, एकदम तो कुछ नहीं होगा, धीरे धीरे आप देखेंगे कि बदलाव आ रहे हैं और बदलाव जो आ रहे हैं वो धीरे धीरे और ज़्यादा होते चले जा रहे हैं। जो लोग आपसे जेलसी किया करते थे वो लोग आपसे जुड़ेंगे, ठीक है, और चार लोग भी आपसे मदद के लिए आ सकते हैं। यहाँ पे मुझे ऐसा ही दिखाई दे रहा था तो मैंने आपको बता दिया है। भगवान आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं रिलेशनशिप में, भगवान आपको आपके रिलेशन में क्या मैसेज देना चाहते हैं, ठीक है। इसे भगवान आपको कह रहे हैं ये जो प्यार है, प्यार में भगवान की मौजूदगी है, भगवान साथ हैं, आपका प्यार झूठा नहीं है। आप बिल्कुल आपने जो अभी इसको पकड़ रखा है कि मेरा डीएम है, मेरा twinflame है, मेरा पार्टनर है, तो ये इंसान चाहे कहीं पे भी व्यस्त है, चाहे कुछ भी कर रहा है, बहुत परेशान है इस टाइम, ये एक फंसा हुआ है, दुविधा में है, फैमिली प्रेशर बहुत ज़्यादा है, लेकिन कहीं ना कहीं आप दोनों जो है साथ आएंगे ही आएंगे, ऐसा टैरो कार्ड कह रहे हैं। ये करंट में भी चल रहा है और बहुत से लोगों के साथ ये इस महीने के लास्ट में होगा, जो कि बहुत प्यारी एनर्जी है, इसको क्लेम कर सकते हैं। अभी इंसान ये बेशक दूर है, लेकिन आपसे दिमागी दौर से आपसे दूर नहीं है, एनर्जेटिक आपसे दूर नहीं है, आप इसकी डिवाइन फेमिनाइन है, ठीक है, ये वाली एनर्जी है। और ये इंसान बहुत पेन में है और ये सारा कुछ, ये जो रुकावटें हैं, ये फैमिली दिक्कत है, ठीक है। अब एक कार्ड ले लेते हैं कि अंदर की एनर्जी आपके twinflame आपसे क्या कहना चाहते हैं, आपके twinflame आपसे क्या कहना चाहते हैं, उनकी अंदर की बातें क्या हैं। ओशो हमें अंदर की बात बता देते हैं कि ओशो के जो टैरो कार्ड हैं, आपके twinflame आपसे क्या कहना चाहते हैं। देखिए, टैरो कार्ड कभी भी अपनी ऊर्जा बदलती नहीं है, वो सेम ऊर्जा निकल के आती है। जो एक बार निकल गया तो वो निकलता ही चला जाएगा, चाहे कितने मर्जी डेक ले लो, ठीक है। लवर कार्ड, आपकी उनकी अंदर की आत्मा आपसे ये कहना चाहती है कि आप उनके अंदर हैं। ऊपर जो फाइव डी में भी है वहाँ पे भी और दिल में भी आप दोनों एक दूसरे से मिल रहे हैं। सारी चीज़ें ब्रेक थ्रू होते हुए आप क्रिएटिविटी की तरफ जा रहे हैं, भगवान आपको मैसेज दे रहे हैं, ठीक है। अब आप जो है अपने हाथ पैर चार चार लगा लो, आपके पास जो है बहुत काम होने वाला है। बहुत जहरीले लोग भी आ सकते हैं, नुकीले लोग भी आपके जीवन में आ सकते हैं, जिनको आप अच्छे से कंट्रोल करना जान सकते हो। ये भी भगवान ने आपको पावर पूरी तरीके से दी हुई है। आपके बोलने में वो हीलिंग पावर है, आपके बोलते हुए वो उजाला है, आपके बोलने से वो ऊर्जा जो निकलती है वो चारों तरफ रोशनी फैलाती है। क्रिएटिविटी में आप लोग आगे बढ़ रहे हैं, आप कुछ भी काम कर रहे हैं उसमें आपको सक्सेस मिल रही है। अभी भगवान आपको कह रहे हैं ये सारी चीज़ें आपने ब्रेक थ्रू कर दी हैं पास्ट की, और आप एक लव की एनर्जी में आ रहे हैं, हार्ट चक्रा से जुड़ रहे हैं, क्रिएटर, ठीक है, आप अपने अंदर के गुरु से जुड़ रहे हैं, आप एक मास्टर हैं, आप एक हीलर हैं। भगवान आपको यही कह रहे हैं, अपनी जो है वर्थ को पहचाने, अपने हीलिंग कीजिए। इस दर्द से जब बाहर आएंगे तब आपको ये दर्द वैसे भी बाहर आने वाला है आप लोगों का जिनका चल रहा है, आपका नया जन्म हो रहा है, ठीक है। इस वाली एनर्जी में आप लोग हैं, भगवान आपको कह रहे हैं सोल फैमिली का साथ पूरा मिलने वाला है। मैंने उससे कह दिया था कि कार्मिक आपका सपोर्ट कर सकती है, कार्मिक आपको प्यार दे सकती है और सोल फैमिली आपकी इज्जत कर सकती है, आपकी रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा होगी इन दिनों। ये मैसेज मुझे यहाँ पे मिले हैं। आप इनको क्या करना है, आपने मुझे कमेंट ज़रूर करना है। कमेंट के ही द्वारा मैं आपसे बात करती हूँ, आपके पास रीडिंग लेके आती हूँ। वीडियो को जो है शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ, जो कि उनके जीवन में भी बदलाव आए, ठीक है। twinflame जर्नी में आपको क्या जानना है, क्या किस टॉपिक पे आप मुझसे बात करना चाहते हैं, मुझे कमेंट करें तो मैं उसके लिए वीडियो डाल दूँगी।
और अगर आप रीडिंग लेना चाहते हैं तो eight five seven zero eight seven triple four nine पे मुझे मैसेज कर दे, कर सकते हैं। वहाँ से रीडिंग के चार्ज जान सकते हैं। मैं कोई ट्रिपल टू में रीडिंग नहीं देती हूँ। अगर मेरे पास आप आ रहे हैं, एक आंसर भी आप कर रहे हैं तो मैं आपको लिस्ट भेज दूँगी, वहाँ से आपको पता चलेंगे कि चार्ज क्या है मेरे। एक क्वेश्चन भी जो है उसमें भी आपके जीवन में बदलाव आएगा अगर आप एक क्वेश्चन भी पूछते हैं, ठीक है। तो इस तरह से है, ट्रिपल टू में कोई रीडिंग नहीं हो रही है, मुझे मैसेज मत कीजिए ट्रिपल टू में। जब मैं ऑफ़र देती हूँ तब मैं ट्रिपल टू में दे भी देती हूँ। कई बार मैंने नाइन्टी नाइन में भी जो है आप लोगों को दिया है, वो इसलिए कि, कि बहुत से लोग कह रहे थे कि दीदी हम कैसे लें रीडिंग, हमारा दिल नहीं करता रीडिंग करने का, उनके लिए मैंने दिया था। तो वो भी उन सोच रहे थे कि दीदी अब तक आप कहाँ थे, क्यों नहीं हमने रीडिंग ली। देखिए अपने मुँह से कोई ज़्यादा मैं बड़ाई नहीं कर सकती, ठीक है। वो आप लोग कमेंट में बताना कि क्या होता है आपके साथ, क्या नहीं होता है। फिर जो है आगे आती ही रहूँगी मैं इस तरह से आपके लिए, ठीक है, आपकी सेवा में। नमस्ते।